नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आशु। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel XYZ sab kuchh। तो दोस्तों, दिल्ली के अंदर सीएनजी का नया रेट आ चुका है। दिल्ली के अंदर सरकार ने एक बार फिर सीएनजी के रेट बढ़ा दिए हैं। लगता है सरकार ड्राइवर भाइयों को जीने नहीं देगी। हाँ जी दोस्तों, क्योंकि दिल्ली के अंदर सीएनजी लगातार बढ़ती जा रही है, इतना रेट बढ़ता जा रहा है, लेकिन दिल्ली सरकार ना तो सीएनजी पे सब्सिडी दे रही है, ना ही दिल्ली में ऑटो टैक्सी का किराया बढ़ाया जा रहा है। ड्राइवर जो हैं काफ़ी ज़्यादा परेशान है, उनके घर का खर्चा चलना अब बहुत ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों जिस प्रकार से सीएनजी का रेट बढ़ रहा है, ड्राइवर भाइयों को उतना ना तो किराया मिल रहा है जिससे वो अपने घर का खर्चा चला सकें। तो दोस्तों ऐसे में सवारियां भी परेशान होती हैं, ड्राइवर भी परेशान होते हैं, क्योंकि इतने में गुजारा ना होने के कारण कुछ ड्राइवर भाई थोड़े ज़्यादा पैसे मांगते हैं तो कस्टमर नहीं देता, जिसके कारण कई बार बहसबाजी भी हो जाती है। लेकिन दिल्ली सरकार ड्राइवर भाइयों की इस समय नहीं सुन रही है, ना तो किराया बढ़ा रही है और ना ही सीएनजी पे कोई सब्सिडी देने का विचार कर रही है। हालांकि ये खबरें ज़रूर आई थी दिल्ली सरकार की तरफ से कि जल्द ही हम दिवाली से पहले हो सकता है सीएन आपका किराया बढ़ा दें, लेकिन दोस्तों ये चीज़ सुनते सुनते चार महीने हो चुके हैं कि दिल्ली सरकार आज किराया बढ़ा रही है, कल किराया बढ़ा रही है, लेकिन अभी तक कुछ भी किराया बढ़ा नहीं है। तो दोस्तों Delhi mein CNG का जो रेट बढ़ा है, इसको लेकर all Delhi auto taxi transport union के जो अध्यक्ष हैं किशन वर्मा जी, उन्होंने एक बयान भी दिया। चलिए मैं पहले आपको वो बयान बता देता हूँ क्या उन्होंने कहा है। तो दोस्तों यहाँ पे किशन वर्मा जी ने लिखा है, दिल्ली के अंदर ऑटो टैक्सी चालक पहले से ही महंगाई की मार झेल रहे थे, उन पे एक बार फिर महंगाई की मार पड़ी है सीएनजी का रेट बढ़ने के कारण। जी हाँ दोस्तों, और उन्होंने कहा है कि दिल्ली सरकार सीएनजी का रेट बढ़ाकर ज़बरदस्ती इसका ऑटो का किराया बढ़ाना चाहती है, जिसका वो पुरजोर विरोध करते हैं। और ये बढ़े हुए सीएनजी के रेट हैं, इसको लेके वो अपने संगठनों से और जो भी उनके साथ में अन्य संगठन जुड़े हुए हैं उनसे बैठक करेंगे, ड्राइवर भाइयों से विचार विमर्श करेंगे और सोमवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल सरकार के खिलाफ अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का उन्होंने जो चेतावनी दी है दोस्तों। तो दोस्तों दिल्ली के अंदर अब जो सीएनजी है वो तीन रुपये प्रति किलो की बढ़ोतरी के साथ अब अठहत्तर रुपये इकसठ पैसे मिलेगी। तो तीन रुपये की सीएनजी के अंदर बढ़ोतरी कर दी गई है। सीएनजी के अंदर ही नहीं दोस्तों, ये पीएनजी के अंदर भी तीन रुपये की बढ़ोतरी की गई है। जो घरों में पाइपलाइन के द्वारा जो गैस सप्लाई होती है उसमें भी तीन रुपये प्रति यूनिट के हिसाब से बढ़ोतरी की गई है और वहीं सीएनजी पे भी तीन रुपये प्रति यूनिट की गई है। तो दिल्ली के अंदर अब अठहत्तर रुपये इकसठ पैसे प्रति किलो सीएनजी मिलेगी। तो दोस्तों ये थी मेरी छोटी सी जानकारी, आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। इसी प्रकार की और जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।